श्री कृष्ण सिंह की जयंती मनाई जा रही थी सदाकत आश्रम में। Lalu Prasad Yadav पहुंचते हैं 136वीं जयंती पर। बिहार के पहले मुख्यमंत्री भी हैं श्री कृष्ण सिंह, और साथ ही उसमें कई विवाद जुड़ गया जब Lalu Prasad Yadav चीफ गेस्ट बनाए गए तो भाजपा की तरफ से भी विरोध किया गया। और साथ ही जो भाजपा के जो मोस्ट सीनियर बिहार के नेता हैं और मोदी सरकार के मंत्री गिरिराज सिंह ने भी कई बातें की है, और सुशील कुमार मोदी भी उसमें यह कहते हुए नजर आए कि श्री कृष्ण सिंह जितना काम किए हैं और जिस प्रकार का उनका विकास का एक उनका मॉडल था, वह लालू प्रसाद वहां पर जाकर उन्हें अपमानित या कह सकते हैं कि वह जाकर उन्हें कह सकते हैं कि उनके स्तर को नीचे किए हैं। और उन तमाम बातों को लेकर अभी हम बात करने आए हैं और कुछ और बातें राजद से जुड़ी हुई और तमाम राजनीतिक कह सकते हैं कि हलचलों से जुड़ी हुई बातें अभी हम जानेंगे। राजद के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं Karuna Sagar जी। एक परिचय यह भी है कि तमिलनाडु के पूर्व डीजीपी रह चुके हैं। सर, जिस प्रकार से श्री कृष्ण सिंह की जयंती पर ही हम आते हैं, लालू प्रसाद यादव चीफ गेस्ट बनाए गए, आपके समाज के कई लोगों ने इसका विरोध करते हुए नजर आए, इसको कैसे देखते हैं?
जी। हमारे <clears throat> समाज से तो विरोध नहीं हुआ। आपने जैसा अपने इंट्रोडक्शन में कहा कि कुछ भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के द्वारा विरोध हुआ है, तो उनको इस कार्यक्रम का इतिहास नहीं पता है।
जी। जी जी जी
अखिलेश सिंह जी जो आज कांग्रेस के अध्यक्ष हैं बिहार प्रदेश के, उन्होंने अपनी राजनीतिक यात्रा राजद से शुरू की थी और माननीय लालू जी के कहने पर तेईस साल पहले उन्होंने पहली बार श्री बाबू की जन्मदिन की जयंती को मनाना शुरू किया था।
जी। जी।
और हमेशा लालू जी जी, उन्होंने कहा कि श्री बाबू इतने बड़े नेता थे और आप लोग को चाहिए कि उनका सम्मान करें और चूँकि आने वाली संतति को उनके बारे में पता चले तो इसलिए जयंती मनाना चाहिए।
लालू प्रसाद जी के कहने पर मनाना शुरू किया।
और उसी समय से अखिलेश जी ने शुरू किया और आज लगातार तेईस साल से वो करते आ रहे हैं। और हमेशा से लालू जी उसमें मुख्य अतिथि रहते थे उनके कार्यक्रमों में। यह है कि पिछले कुछ सालों में चूँकि उनका स्वास्थ्य भी ठीक नहीं था और वो उपस्थित नहीं थे, इसलिए नहीं आए। और इस बार जब उनका स्वास्थ्य ठीक हुआ तो फिर अखिलेश जी ने उन उनको रिक्वेस्ट किया और वो मान गए और उन्होंने इसमें शिरकत किया।
पर सुशील मोदी कह रहे हैं कि श्री कृष्ण सिंह मतलब ए, नया बिहार बनाने वाले लोगों में हैं, बहुत सारा काम किए हैं, मगर Lalu Prasad Yadav उस मंच पे शोभा नहीं दे रहे।
देखिए, ये एक बिल्कुल उनका व्यक्तिगत विचार है और वो एक नेता हैं। इनफैक्ट मैं तो कहूँगा कि उनके तरह सीनियर नेता को इस तरह की ओछी बातें करनी शोभा भी नहीं देती है। श्री बाबू एक बहुत ही बहुआयामी प्रतिभा के धनी थे और वो किसी समाज के नेता नहीं थे। अगर किसी समाज से उनको अगर आप जोड़ के देखेंगे तो उनके व्यक्तित्व के साथ तो अन्याय होगा। वो सब पूरे राज्य के नेता थे, देश के स्तर पर के नेता थे और वो ऐसे नेता थे कि मुख्यमंत्री होते हुए उस समय के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी को जवाहर कह के बुलाते थे। आज बताइए कौन सा मुख्यमंत्री है इस देश में जो तत्कालीन प्रधानमंत्री को नरेंद्र कह के बुला सकता है? तो वो उनका स्टेचर था और ये आने आज के दौर के युवाओं को इस बात को जानने की ज़रूरत है।
आपने मतलब हर बात पे नरेंद्र मोदी को निशाना लगाने लगते हैं। उससे पहले एक बात Lalu Prasad Yadav जी कहे कि जो उनके समाज के नेता हैं, यानी श्री कृष्ण सिंह के समाज के लोग थे, उन्हीं लोगों ने भुला दिया। उनका कहना था कि जब हम मुख्यमंत्री थे तो हम और राबड़ी जी अकेले माल्यार्पण करने जयंती और पुण्यतिथि और ऐसे तमाम कार्यक्रमों और चीज़ों पर जाते थे। तो उन्हीं को इन इन बातों से कितना एग्री करते हैं
देखिए, जैसे मैंने कहा कि वो आ, किसी समाज किसी किसी समाज के नेता नहीं थे।
आप लोगों ने भुला दिया, लालू जी याद रखे हुए थे।
और देखिए उनके जन्मतिथि पर राजकीय कार्यक्रम होता है, तो राजकीय कार्यक्रम तो उन्हीं लोगों को होता है ना जिन लोगों ने समाज को, राज्य को, देश को दशा और दिशा देने में प्रमुख भूमिका निभाई है। तो उनके रोल को, उनके कार्यकाल को, और मैं इस समय नहीं गिनाना चाहता हूं कि उन्होंने क्या-क्या कार्य किए, सबको पता है और लगातार कुछ दिनों में चर्चा भी होते हो रही है।
जी।
तो वो एक बहुत बड़े व्यक्तित्व थे और उनके व्यक्तित्व को, उनकी जो विरासत है उसको आज की पीढ़ी को जानना ज़रूरी है और इसलिए इस तरह के कार्यक्रम किए जाने चाहिए। इस बार देखा आपने कि 21 तारीख को राजद कार्यालय में श्री कृष्ण जी का जन्मदिन पखवाड़ा मनाया गया। और ये
कहीं एक कहीं एक वोट बैंक को साधने का तो इशारा नहीं ना है।
फिर मैं वही बात कहूँगा कि <laughs> अगर आप उनको किसी वोट बैंक से जोड़ेंगे, किसी समाज विशेष से जोड़ेंगे, तो उनके साथ न्याय नहीं होगा।
बिल्कुल, ये आपका कहना सही है, मगर बिहार में कुछ ऐसा राजनीतिक घटाटोप होता है या कुछ भी, जैसे आप भी, आप पर भी बैठाया जाता है कि आप एक समीकरण के तहत आए हैं, पाटलिपुत्रा, जहानाबाद, मतलब टोका टिप्पणी राजनीतिक हलचल में चलते रहता है। उसी के बीच अभी आईएनडीआईए गठबंधन में ये मतलब जब से ये बना है, टूट जाएंगे, कुछ लोग इधर हो जाएंगे उधर हो जाएंगे, जो हाल के महीनों में बयान आए हैं, पिछले महीने में अगर हम कहें तो बड़ा पार्टी में अखिलेश यादव का नाम अगर हम लेते तो, और भी अरविंद केजरीवाल के तरफ से भी वो चलता ही रहता है और जदयू की तरफ से अपनी दावेदारी अपना नेता के रूप में होते ही रहता है, तो इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, जो इंडिया गठबंधन बना है वो विचारों के आधार पर बना है, वो उसमें कोई स्वार्थ नहीं है।
जी जी। पर इस, इसमें पर अखिलेश यादव ने तो कह दिया कि हमें सीट नहीं मिलेगा तो Uttar Pradesh में हम कांग्रेस को सीट मतलब कि उसको भी बता देंगे।
और हाँ। <clears throat> देखिए, तो ये जो गठबंधन है, मैंने कहा ये वैचारिक गठबंधन है और 24 की लड़ाई एक वैचारिक लड़ाई है और इसके लिए इस देश के प्रमुख जो दल हैं वो सब एक साथ आए हैं और इसका जो फोकस है वो 24 का चुनाव है और जो भी मीटिंग्स हुई हैं उसमें 24 के चुनाव के तहत राज रणनीति क्या होनी चाहिए उसके बारे में चर्चा हुई है और राज्यों के बारे में, राज्यों के विधानसभा चुनाव के बारे में इसमें कोई चर्चा भी नहीं हुई है।
जी
तो बीच में आपने देखा कि हाँ ठीक है, सपा में और कांग्रेस में थोड़ी you know बात विवाद सा लगा, कुछ लोगों ने बयान दिए, लेकिन आपने उसके बाद भी देखा कि अब मीडिया के माध्यम से ही मैंने सुना कि माननीय Lalu Prasad Yadav जी ने बात किया सोनिया जी से, और सोनिया जी और खड़गे और जी और राहुल जी, इन सब लोगों ने विचार किया और अखिलेश यादव जी से बात हुई और फिर अखिलेश यादव जी ने भी अपने लोगों को कहा कि आप इस विषय पर कोई टीका टिप्पणी ना करें, कोई ट्वीट वगैरह नहीं करें। तो ये छोटी चीज़ें होती हैं और इसको उसी समय सुलझा लिया जाता। देखिए, और इस गठबंधन की शक्ति यही है कि कोई भी इसको अपने ईगो को लेके कि नहीं ऐसा नहीं होगा तो हम ऐसा करेंगे ही नहीं, ऐसी बात नहीं है।
जी।
होती हैं बातें, होती हैं।
मगर ऐसा कई कई बार हुआ है, छोटी छोटी बातें जमा होती है और एक ही बार गुस्सा के गुबार में छूटती है। अभी अरविंद केजरीवाल भी शांत हैं, सीटों को जब वो होगा तो दिल्ली और पंजाब में जब होगा तो वो एक अलग माहौल होगा, गोवा में भी, उत्तर प्रदेश में होगा तो एक अलग माहौल होगा, बंगाल में होगा तो अलग, मतलब तीन चार स्टेट में लगातार कांग्रेस और सभी क्षेत्रीय पार्टियों में एक गुस्सा छूटेगा, एक हमको लगता है चौबीस से पहले कई लोग अनुमान लगा रहे हैं।
देखिए, आप पत्रकार हैं और टीआरपी की एक
जी।
मजबूरी होती है। तो आप इसलिए कह रहे हैं कि गुब्बार फूटेगा, समस्याएं आएंगी। अरे भाई, अभी तो कोई समस्या है नहीं, ना कोई बंगाल में कोई बात हो रही है, ना पंजाब में बात हो रही है, ना दिल्ली में कोई बात हो रही है।
जी।
तो ये
समस्या हुई तभी ना लालू जी बात किए सोनिया जी से।
हाँ, तो मैंने कहा कि वहाँ जहाँ समस्या हुई वहाँ देखिए कि इतने शीर्ष नेताओं ने भी इसको गंभीरता से लिया और तुरंत उस बात को वहीं पर समाप्त कर दिया जाए, इस बात की पहल की गई और समाप्त कर दिया गया।
जी। जी।
तो ये कहना कि आगे ऐसा होगा, आगे वैसा होगा, ये उचित नहीं होगा।
जी। जी। अभी एक प्रमुख सवाल है नरेंद्र मोदी जो इतनी बड़ी ताकत बन के पिछ, पिछले साढ़े नौ दस दस वर्षों में सामने आए हैं, दुनिया, देश नहीं दुनिया भर में, लगातार जो विपक्षी पार्टियां हैं वह निशाना नरेंद्र मोदी को ही बनाती है। ऐसा क्या कारण रहता होगा कि आप लोग सीधे तौर पे कह सकते हैं एकदम कुछ भी हो, नरेंद्र मोदी की सरकार, भाजपा की सरकार, कुछ तो वहाँ बेहतर हो रहा है, कुछ तो ऐसे कुछ। जी, इस पर बताइए।
देखिए
टूट पड़ते हैं मोदी जी पे।
रविकांत जी, आ, इसका कारण है कि इस समय जो सत्ता है, जो व्यवस्था है, वो व्यक्ति विशेष पर केंद्रित है और ये हम लोगों ने नहीं किया है, वो आप लोगों ने किया है, उन्हीं के पार्टी के लोगों ने किया है।
जी। जी। जी।
हर बात पे वो जब भी बात होती है तो आज अगर आप एक बीजेपी के कार्यकर्ता से बात करेंगे तो वो बीजेपी के लिए वोट नहीं मांग रहा है, वो प्रधानमंत्री के नाम पर वोट मांग रहा है।
जी।
तो जब आप हर चुनाव में, हर माहौल में, हर चर्चा में किसी चेहरे को आगे करेंगे तो अगर उनके खिलाफ भी कोई बात करनी होगी तो उन्हीं को टारगेट किया जाएगा। और अक्सर होता है, आपने देखा कि जितने राज्य के चुनाव हैं वहाँ के जो छत्रप थे, चाहे वो रमन सिंह हो, शिवराज सिंह हो, वसुंधरा राजे हैं, कहीं आज कैंपेनिंग में आप नहीं दिखेंगे।
जी।
आपको केंद्रीय मंत्रिमंडल, इतना बड़ा मंत्रिमंडल है, केंद्रीय मंत्रिमंडल के कोई नेता इन प्रचार प्रसार में नहीं दिखेंगे।
अच्छा, हम हम आपके पार्टी का एग्जाम्पल लेंगे, जैसे ये लालटेन छाप हुआ, राजद है, अगर इसमें अगर हम Lalu Prasad Yadav को जी को अगर बाहर निकाल देते हैं फिर क्या बचता है यहाँ?
और जी।
ये, ये भी पार्टी व्यक्ति, ये तो परिवार में संलिप्त होगी,
देखिए, ला, लालू प्रसाद Lalu Prasad ji को निकालने की तो कोई बात हो ही नहीं सकती है, क्योंकि उन्हों उन्होंने इस पार्टी की स्थापना की है, ये पार्टी उनके विचारधारा से चलती है।
मतलब उनको हटाकर राजद का कल्पना किया जा सकता है। जी।
और देखिए, आप लोग ये भूल जाते हैं कि जो माननीय लालू जी का जो कंट्रीब्यूशन है कि इस समय इस राज्य के दो प्रमुख दल, चाहे वो कांग्रेस हो या भाजपा हो, दोनों दल के जो अध्यक्ष हैं वो लालू जी की नर्सरी के पैदावार हैं और उन्हीं से राजनीति उन्होंने सीखा है, ये उनका कंट्रीब्यूशन है।
जी।
तो हमारे दल में लालू जी का कद सबसे बड़ा है, इसमें कोई संदेह नहीं है। और आज एक युवा चेहरा की तरह माननीय तेजस्वी यादव जी उस वे विचार को, उस सोच को आगे ले जा रहे हैं और आगे चल के जो ए टू जेड की बात कर रहे हैं, सबको जोड़ने की बात कर रहे हैं। अब देखिए, पत्रकार लोग आज वो जापान में बैठे हैं पिछले तीन चार दिनों से और लगातार बिहार में टूरिज्म का विकास कैसे हो उसके लिए काम कर रहे हैं, लेकिन इस पर चर्चा नहीं होती है।
जी।
चर्च
यही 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 जब मोदी जी जाते हैं तो आप लोग कहते हैं कि मोदी जी विदेश घूमने के लिए बन गए प्रधानमंत्री। आपकी पार्टी प्रवक्ता लोग बोलते
नहीं, मोदी जी देखिए, मोदी जी अब जैसे इस समय फिलहाल रिसेंटली की मैं दो तीन चीज़ें बोलूँ कि किस तरह से अब किस तरह से मैंने एक जगह में इंटरव्यू में बोला था कि आज हिंदुत्व की बात नहीं है, मोदित्व की बात है और वही चल रहा है।
जी बताइए। जी।
आप दे, आपने देखा कि किस तरह से सरदार पटेल स्टेडियम जो मोटेरा में बना था, सरदार पटेल के नाम को हटा के उसको नरेंद्र मोदी स्टेडियम का नाम दिया गया।
जी।
आपने देखा कि इस समय जो नई ट्रेनें चलने वाली हैं उसका नाम नमो भारत किया गया। तो हर जगह ये जो है, देखिए जो भी आदमी एम्बिशियस होता है ना, उसको एक सेंस ऑफ हिस्ट्री होती है, इतिहास का एक संज्ञान होता है और वो चाहता है कि आने वाले समय में, आने वाला इतिहास में उसका नाम बड़े सुर्खियों में रहे, उसके बारे में बहुत चीज़ें लिखी जाएं। लेकिन देखिए, उसके लिए शिला पट्टियाँ पर या इंस्टीट्यूशंस का नाम आप रखकर इतिहास को भ्रमित नहीं कर सकते हैं। मैं इतिहास का विद्यार्थी रहा हूँ, एक मिनट रवि, मैं इतिहास का विद्यार्थी रहा हूँ और इतिहास बड़ा क्रूर होता है।
जी।
वो जब आने वाले समय में इस काल का इतिहास लिखेगा तो इस काल में जो प्रधानमंत्री का जो काल है उसको वो चीरेगा, फाड़ेगा, डाइसेक्ट करेगा, पोस्टमार्टम करेगा, माइक्रोस्कोप लगा के देखेगा और उसका आंकलन करेगा और उसके बेसिस पर इतिहास लिखेगा कि क्या हुआ। अब ये जो है कि अपनी ज़िंदगी में लोग होता है कि उनकी जब वो दुनिया में नहीं रहे तो उसके बाद उनकी पार्टी के लोग कुछ जगहों पे उनका नाम रखते हैं। मुझे इतिहास में याद आ रहा है कि मध्यकाल में कई जो बादशाह होते थे वो अपनी ज़िंदगी में अपना मकबरा बना देते थे, जिसको टूम, आपने हुमायूं टूम का नाम सुना होगा, लोधी टूम का, दिल्ली टूम से भरा हुआ है।
जी। नहीं, ज़्यादा पीछे नहीं जाते, कांग्रेस पर भी अगर हम जाएंगे तो मिल जाएगा इतिहास।
तो एक एक मैं एक एक मिनट, तो मैं एक मिनट, ये इंटरेस्टिंग बात है बताऊंगा।
कांग्रेस के बारे में भी बता दीजिए।
तो आ, ये जो मकबरा बनाते थे वो इसलिए बनाते थे कि उनको ये विश्वास नहीं होता था कि उनके बाद जो बादशाह बनेगा वो उनके लिए मकबरा बनाएगा, तो इसलिए वो अपनी ज़िंदगी में मकबरा बना देते थे ताकि उनकी मृत्यु के बाद उनका उनको वहीं पर दफन कर दिया जाए। तो ये इस तरह की मानसिकता कि आप अपनी ज़िंदगी में ही करना चाहते हैं। और प्रधानमंत्री को शुरू से ये समस्या रही है कि कांग्रेस के जो कुछ प्रधानमंत्री हुए हैं उनके नाम पर इस देश में बहुत सारे संस्थान और जो योजनाएं हैं वो चलती हैं देश के केंद्र के स्तर पर भी और विभिन्न राज्यों में भी, लेकिन उसको हटाने से आप इतिहास नहीं बदल सकते हैं। इतिहास बदल को बदलने के लिए इतिहास बदलने का काम करना पड़ेगा। आपका जो काम होगा, आपका के जो कार्यकाल से देश पर जो असर पड़ेगा, वो इतिहास उस बात के लिए आपको याद करेगा।
चलिए, तो ये बातें हैं नरेंद्र मोदी पर लगातार हमला, और भी कुछ नरेंद्र मोदी पर कुछ गुस्सा।
अभी अब एक दो चीज़ें आप, आप देखिए, जिस तरह से इंस्टीट्यूशंस का, पहले तो हम लोग सिर्फ ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स की बात करते थे, कैसे मिसयूज़ हो रहा है।
जी जी जी
आपने कल देखा होगा कि चीफ इलेक्शन कमीशन जो है उसने इनका एक विकसित भारत रथ यात्रा ये निकालने वाले थे और निकालने वाले हैं एक्चुअली।
जी जी
उसमें क्या है, सरकारी अधिकारी, joint secretary, director, deputy secretary, इस रैंक के अधिकारी रथ प्रभारी होंगे जो केंद्र की कल्याणकारी योजनाओं को इस देश के सभी पंचायतों में ले जाकर बताएंगे। तो ये सीधा सीधा देखिए, हमारे हमारी व्यवस्था में पार्टी और सरकार अलग होती है, सरकार का कार्य अलग होता है, पार्टी का कार्य अलग होता है। और ये जो प्रचार प्रसार है ये ये सीधा है कि ये 24 को लेके किया जा रहा है। तो ये अगर आपका पार्टी का ऑर्डर करता है तो हमें कोई समस्या नहीं है, वो उसका काम है। लेकिन सरकारी अधिकारियों को आप इस तरह से करेंगे तो उसका मिसयूज होगा। और कल यही अधिकारी चुनाव प्रभारी भी होते हैं, रिटर्निंग ऑफिसर भी वही होते हैं, प्रिजाइडिंग ऑफिसर भी होते हैं। तो आप एक तरह से इनकी मानसिकता को बदलने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे चाइना में होता है, चाइना में जो अधिकारी होता है बड़े पद पर, वो चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी का बड़ा अधिकारी होता है, तभी वो किसी बड़े पद पर होता है। लेकिन हमारे यहाँ ऐसी बात नहीं है, हमारे यहाँ परमानेंट ब्यूरोक्रेसी है और उसका सिलेक्शन प्रोसेस अलग है, उसकी तनख्वाह अलग है और उसको पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। ये डेंजरस है। अब न आपको एक देखा कि आर्मी को बताया गया कि लगभग साढ़े आठ सौ जगहों पर शहरों में जाकर आप सेल्फी पॉइंट बनाइए और वहाँ मोदी जी का कटआउट लगा रहेगा और लोग आएंगे और आर्मी के द्वारा प्रायोजित वहाँ पे लोग फ़ोटो खिंचाएंगे और सरकार की कल्याणकारी योजनाओं की बात होगी।
हाँ।
देखिए, ये बहुत डेंजरस है क्योंकि इस देश में आज़ादी के समय ही महसूस किया गया था कि सेना को राजनीति से बिल्कुल दूर रखा जाए और इसीलिए सेना के ऊपर सिविलियन कंट्रोल है। जो डिफेंस सेक्रेटरी जो होता है वो सेना के सभी चीफ के ऊपर होता है, जो एक सिविलियन ऑफिसर होता है, एक आईएएस ऑफिसर होता है। और जब आप सेना को का राजनीतिकरण करने लगते हैं तो उससे क्या खतरे होते हैं, इसके लिए ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। हमारे पड़ोसी मुल्क में उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से सेना का क्या रोल रहा है, सेना ने कैसे सत्ता में वहाँ पर सत्ता के पूरे परिवर्तन में अपना रोल निभाया है, ये सब बताने की ज़रूरत नहीं है। तो ये चीज़ें लोकतंत्र के लिए खतरनाक हैं।
चलिए, तो ये बातें हम समझ रहे थे। इनका कहना है कि नरेंद्र मोदी सरकारी मिशनरियों को, मतलब सरकारी जो कह सकते हैं कि तंत्र है, उसका इस्तेमाल पार्टी के लिए कर रहे हैं। ये तमाम आरोप थे। बाकी श्री कृष्ण सिंह को लेकर हमने बातें पूछ चुके हैं और औपचारिकता के लिए बता देता हूँ, इनका परिचय राजद के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं और पूर्व में यह तमिलनाडु के डीजीपी भी रह चुके हैं। मेरा नाम रविकांत हुआ और आप देख रहे हैं Jhakas Bharat. हम इसी प्रकार खबरें लाते रहेंगे और आते रहेंगे। धन्यवाद।